कोलकाता के आरजीकर मेडिकल हॉस्पिटल में ट्रेनी डॉक्टर से गैंगरेप और मर्डर की गुत्थी उलझती ही जा रही है। आरोपी दरिंदा संजय रॉय से CBI लगातार राज उगलवा रहा है। कोलकाता डॉक्टर कांड में हर दिन हो रहे नए खुलासे ने मर्डर मिस्ट्री को और उलझा कर रख दिया है। CBI की छह दिनों की जांच में भी ट्रेनी डॉक्टर की हत्या का रहस्य नहीं सुलझा। CBI सूत्रों की माने तो पिछले छह दिनों की जांच और पूछताछ में आरजीकर अस्पताल कांड के पीछे एक बड़ी और गहरी साजिश नजर आ रही है। इस बीच CBI को आरोपी संजय रॉय का पॉलीग्राफ टेस्ट कराने की मंजूरी मिल गई है। सूत्रों की माने तो CBI पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष का भी पॉलीग्राफ टेस्ट करा सकती है। CBI सूत्रों की माने तो मौका वारदात को सुरक्षित नहीं रखा गया। यह इस वारदात में अस्पताल की अब तक की सबसे बड़ी लापरवाही है। सेमिनार हॉल पर मल्टीपल फुटप्रिंट मिले हैं, क्योंकि वारदात के बाद सेमिनार हॉल के पास रेनोवेशन करवा दिया गया था और यही वजह है कि 10 से ज्यादा बार CBI की अलग-अलग टीमें अस्पताल का निरीक्षण करने सेमिनार हॉल से सबूत जुटाने पहुंच चुकी है। इतना ही नहीं, CBI ने दो बार थ्री डी लेजर स्कैनिंग भी की और यही वजह है कि अब मुख्य आरोपी का साइकोलॉजिकल टेस्ट के बाद अब पॉलीग्राफ टेस्ट भी करवाया जाएगा। CBI सूत्रों का मानना है कि शक की सुई पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष पर भी है। अब सवाल उठता है कि आखिर पूर्व प्रिंसिपल से क्या जानना चाहती है CBI और आखिर ऐसा क्या सच है जो पूर्व प्रिंसिपल छुपा रहे हैं, जिसके चलते उनसे पिछले चार दिनों से कई कई घंटों की पूछताछ जारी रही। क्या संदीप घोष और संजय रॉय में कोई कनेक्शन है? यहाँ जानना बेहद जरूरी है कि आरजीकर अस्पताल ने पहले ट्रेनी डॉक्टर की हत्या को सुसाइड बताया था। अब ट्रेनी डॉक्टर के साथ क्या हुआ, इस हकीकत का पर्दाफाश पॉलीग्राफ टेस्ट से होगा। CBI को उम्मीद है कि इससे दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। ऐसे में जानते हैं कि आखिरकार पॉलीग्राफ टेस्ट क्या होता है। कई बार आरोपी से सच उगलवाने के लिए पुलिस पॉलीग्राफ टेस्ट करवाती है, जिसमें लाई डिटेक्टर मशीन, झूठ पकड़ने वाली मशीन के जरिए झूठ पकड़ने की कोशिश की जाती है। इसमें आरोपी के जवाब के दौरान शरीर में होने वाले बदलाव के जरिए ये पता लगाया जाता है कि आरोपी सवाल का सही जवाब दे रहा है या फिर नहीं। इस टेस्ट में आरोपी की शारीरिक गतिविधियों को अच्छे से रीड किया जाता है और उनके रिएक्शन के हिसाब से तय होता है कि जवाब सच है या गलत। ये एक मशीन होती है जिसके कई हिस्से होते हैं। इसमें कुछ यूनिट्स को आरोपी की बॉडी से अटैच किया जाता है, जैसे उंगलियों, सिर, मुंह पर मशीन की यूनिट्स लगाई जाती हैं और जब आरोपी जवाब देता है तो इन यूनिट से डेटा मिलता है। वो एक मेन मशीन में जाकर झूठ या सच का पता लगता है। शरीर पर कनेक्ट की जाने वाली यूनिट्स में न्यूमोग्राफ, कार्डियोवास्कुलर रिकॉर्डर और गैल्वेनोमीटर होता है। साथ ही प्लस कफ हाथ पर बांधे जाते हैं और उंगलियों पर लोम्ब्रोसो ग्लव्स बांधे जाते हैं। इसके साथ ही मशीन से ब्लड प्रेशर प्लस रेट आदि को भी मॉनिटर किया जाता है। शरीर पर लगाई जाने वाली डिवाइस में न्यूमोग्राफ के जरिए प्लस रेट और सांस आदि को मॉनिटर किया जाता है। जवाब के दौरान सांस के जरिए झूठ सच का अंदाजा लगाया जाता है। इसकी एक ट्यूब होती है जिसे सीने के चारों तरफ बांधा जाता है। कार्डियोवास्कुलर रिकॉर्डर से दिल की धड़कन और ब्लड प्रेशर को मॉनिटर किया जाता है, क्योंकि झूठ बोलने पर इसमें असामान्य बदलाव होता है जिससे सच का पता किया जा सकता है। साथ ही गैल्वेनोमीटर के जरिए व्यक्ति की स्किन की इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टिविटी को चेक किया जाता है। फिर एक रिकॉर्डिंग डिवाइस के जरिए इन डेटा को कलेक्ट किया जाता है। पहले आरोपी से नॉर्मल सवाल पूछे जाते हैं जिनका केस से लेना देना नहीं होता। फिर अधिकतर सवाल हाँ या ना के फॉर्मेट में पूछे जाते हैं और इसके एक्सपर्ट उन मशीन के डेटा से सच पता लगाते हैं। इसमें प्लस रेट, ब्लड प्रेशर, सांस, स्किन पर होने वाले बदलाव, शारीरिक सेंस के डेटा के हिसाब से नतीजा निकाला जाता है। झूठ बोलने वाले के दिमाग से निकलता है अलग सिग्नल। जो इंसान किसी सवाल का झूठा जवाब देता है तब उसके दिमाग से एक पी तीन सौ सिग्नल निकलता है। ऐसे में उसका हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि पॉलीग्राफ टेस्ट हमेशा सटीक नहीं होता। टेस्ट कभी-कभी दिखा सकता है कि कोई व्यक्ति झूठ बोल रहा है, जबकि वे वास्तव में सच कह रहा होता है। दरअसल मशीन बॉडी के रिएक्शन पर सच पता लगाती है, लेकिन कई बार आरोपी की मानसिक स्थिति की वजह से रिजल्ट गलत भी हो सकता है। सीधे शब्दों में कहें तो पॉलीग्राफ परीक्षा झूठ का पता नहीं लगाती, यह भावनाओं के संकेतों का पता लगाती है। पॉलीग्राफ टेस्ट में मशीनों के जरिए प्लस रेट, सांस, ब्लड प्रेशर, पसीने, स्किन में बदलाव आदि के डेटा के आधार पर सच या झूठ का पता लगाया जाता है। इसमें आरोपी पूरे सेंस में रहता है, लेकिन नार्को टेस्ट अलग है। नार्को टेस्ट के जरिए भी सच और झूठ का ही पता लगाया जाता है, लेकिन इसमें व्यक्ति को सोडियम पैंथोथल नाम की दवा का इंजेक्शन दिया जाता है, फिर वो आधा बेहोश हो जाता है और झूठ नहीं बोल पाता। ऐसे में आरोपी से सच या झूठ का पता लगाया जाता है। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए News1 India.